तो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल success2u पे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए चतुर्थ सेमेस्टर यानी कि ba 4th semester के ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के एमसीक्यू टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं एमसीक्यू बेस पे होने वाली हैं ज्योग्राफी यानी कि भूगोल की, यानी कि ऑब्जेक्टिव जिसको आप लोग बहुविकल्पीय बोलते हैं, तो उन सभी के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपका सब्जेक्ट चाहे मेजर हो चाहे माइनर हो, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, बीए द्वितीय वर्ष है यानी कि बीए सेकेंड ईयर है और सेमेस्टर आपका चतुर्थ यानी कि ba 4th semester है, सब्जेक्ट भूगोल है और प्रश्न पत्र का नाम है इंग्लिश में economic geography और हिंदी में है आर्थिक भूगोल। ठीक है, तब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। तो आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन सी फसल अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में यानी कि इंटरनेशनल जो बिजनेस किए जाते हैं उसमें कुल उत्पादन की दृष्टि से कम है। ठीक है, तो ध्यान से सुन लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहां पर सही जवाब होगा, क्या जवाब होगा सही? चावल। ठीक है, चावल फसल जो है वो इंटरनेशनल व्यापार में कुल उत्पादन की दृष्टि से कम है, इस बात को ध्यान रखेंगे। सही जवाब आ होगा चावल, जो कि धान से निकलता है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कौन सी फसल सबसे अधिक देशों में उगाई जाती है? बहुत ही महत्वपूर्ण और आपके जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत ही ज़रूरी क्वेश्चन है। ठीक है, सबसे ज़्यादा अधिक देशों में उगाई जाने वाली फसल का नाम है, बताइए कमेंट सेक्शन में। आपसे बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन आपके बीए के लिए तो महत्वपूर्ण है ये। आप जो एमए कर रहे हैं या फिर आने वाले दिनों किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कुल मिला के कुछ भी कर रहे हैं, तो सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, फिलहाल इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, मक्का। ध्यान से सुन लीजिए, बहुत ही कॉमन प्रश्न है। इसमें कुछ आ, क्वेश्चन में कुछ बहुत ही गहराई से आप लोग को समझना होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सी फसल है जो सबसे अधिक देशों में उगाई जाती है, मतलब कि ये नहीं कह रहा है कि सबसे अधिक आ, कौन सी चीज़ उगाई जाती है, ठीक है, कौन सी फसल सबसे अधिक उगाई जाती है, ये क्वेश्चन नहीं कह रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि फसल सबसे अधिक देशों में, मतलब कि ज़्यादातर देशों में कौन सी ऐसी फसल है जो कॉमन है, जो सभी लोग उगाते हैं, सबसे अधिक देशों में ये चल रहा है, तो वहाँ पर मक्का है। ठीक है, तो मक्का आपकी जानकारी के लिए बता दें, करीब करीब एक सौ पैंसठ देशों में मक्का की खेती की जाती है। मैंने रिकॉर्ड देखा है, उसमें पता चला है कि मक्के की खेती एक सौ पैंसठ देशों में की जाती है। इससे पता चलता है कि सबसे ज़्यादा देशों में, ठीक है, मतलब कि ज़्यादातर जो देशों में मक्का का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, अगर बात यही क्वेश्चन ये होता है कि सबसे अधिक उत-, भारत में सबसे अधिक उत्पादन करने वाला फसल कौन है, ठीक है, तो वहाँ पर आप चावल यानी कि धान सिलेक्ट करते हैं। ठीक है, अगर यहीं पर क्वेश्चन होता कि सबसे अधिक विश्व में सबसे अधिक, अ, चावल या फिर गेहूं उत्पादन का देश, तो चाइना है, दूसरे नंबर पे भारत है। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया कौन सा देश गेहूं की सबसे अधिक पैदावार के लिए जाना जाता है?
तो गेहूँ की सबसे अधिक पैदावार के लिए जाना जाता है, सबसे ज़्यादा जो होता है चाइना में होता है, और चाइना के बाद अगर दूसरा नंबर है तो वो भारत आता है। यहाँ पर कई सारे क्वेश्चन छिपे हैं। यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन से देश, या फिर हो सकता है कि क्वेश्चन हो सकता है कि विश्व में सबसे ज़्यादा गेहूँ का उत्पादन या फिर पैदावार किए जाने वाला देश कौन सा है, तो वहाँ पर आपको चाइना सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर क्वेश्चन यहीं पर होता कि ध्यान से सुनेंगे, यहीं पर क्वेश्चन ये होता कि सबसे अधिक कौन सी फसल भारत में उगाई जाती है, तो वहाँ पर आपको भारत सेलेक्ट करना, ठीक है, वहाँ पर आप लोग, ठीक है, सेलेक्ट करते गेहूँ, ठीक है, या फिर चावल। इस बात को ध्यान रखेंगे, सबसे ज़्यादा गेहूँ तो है ही, अगर यहीं पर कहीं चावल होता ना, जैसे लिखा है कि कौन सा देश गेहूँ की सबसे अधिक पैदावार के लिए जाना जाता तो चीन हो गया। अगर गेहूँ की जगह यहाँ पर चावल होता, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए, चावल होता कि चावल की सबसे अधिक पैदावार के लिए कौन सा देश जाना जाता, तो वहाँ पर भी आपको चाइना यानी कि चीन ही सिलेक्ट करता होता, ठीक है। अगर कहीं मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन होगा कि भारत देश में कौन सी सबसे अधिक फसल उगाई जाती है, तो वहाँ पर आप सिलेक्ट करते भारत, ठीक है। पहले नंबर पे चाइना है, उसके बाद हमारा देश भारत है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस फसल के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक उपयोगी है, तो ध्यान रखेंगे सबसे ज़्यादा जो काली मिट्टी उपयोगी है वो है कपास के लिए। कपास में काली मिट्टी बहुत ही वर्किंग होती है, ठीक है, काली मिट्टी में कपास बहुत अधिक मात्रा में होता है। अगला प्रश्न है कि निम्न घास के मैदानों में कौन गेहूं की कृषि के लिए अनुपयुक्त है, तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द सवाना, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कौन विश्व की रोटी की दलिया के नाम से जाना जाता है, तो कौन विश्व की रोटी की दलिया के नाम से जाना जाता है, उसका नाम है कनाडा, जिसको आप लोग यूएसए बोलते हैं, ठीक है, यूएसए, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम। अगला प्रश्न है कि संसार में चावल की कृषि दर्शाने के लिए कौन सा मानचित्र प्रक्षेप अधिक उपयुक्त है, तो ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, बेलनाकार समक्षेत्र प्रक्षेप जो है, इसके माध्यम से आप अच्छे से दर्शा सकते हैं मानचित्र को, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि रबर क्या होता है, तो जो रबर होता है ध्यान रखेंगे, रबर एक सदाबहार वन का पौधा है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि रबर के लिए आवश्यक तापमान एवं वर्षा कितनी होनी चाहिए, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे जो रबर होता है, ठीक है, एक सदाबहार पौधा होता है जो कि इसके लिए तापमान की आवश्यकता और वर्षा की आवश्यकता होती है 24 से 30, ठीक है, डिग्री सेल्सियस तापमान एवं 200 सेंटीमीटर या उससे अधिक वर्षा झेल सकता है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि वर्तमान में विश्व के कुल उत्पादन का कितना प्रतिशत जंगली रबर के वृक्षों से प्राप्त होता है? तो उसका जो प्रतिशत है वो है आठ प्रतिशत। सही जवाब बा नंबर होगा। अगला है कि विश्व का सबसे ज़्यादा या फिर सर्वाधिक रबर उत्पादक देश कौन सा है? मतलब जो रबर होता है, जो कि एक सदाबहार पौधा होता है, ठीक है, ये कौन से देश में सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन है? तो सही जवाब होगा थाईलैंड में बहुत होता है, ठीक है, थाईलैंड ध्यान रखेंगे। अगला है कि चाय के लिए औसत तापमान कौन होता है? जो आप लोग चाय पीते हैं इसका पौधा होता है, ठीक है, चाय के जो पौधा होता है जो, ठीक है, उसके लिए कितना तापमान चाहिए ताकि वो कंटिन्यू पेड़ बना रहे और समस्या ना आए पेड़ में, ठीक है। तो उसके लिए तेईस से तीस डिग्री सेल्सियस का तापमान हो तो चलेगा। और जो चाय की खेती है ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में की जाती है, ठीक है, जहाँ पर पानी रुक ना सके, ठीक है, अधिक मात्रा में, तो ये किया जाता है पहाड़ों इलाकों में इसकी खेती। ओके, अगला है कि चाय का सर्वाधिक उत्पादन करता है कौन? तो चाय जो आप पीते हैं इसका सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जो है वो भारत देश है, ध्यान रखेंगे। अगला कि कहुआ एक पौधा है कहाँ का? तो कहुआ एक पौधा है उष्णकटिबंधीय प्रदेश का, सही जवाब आ नंबर होगा। अगला कह रहा है कि कहुआ का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ठीक है, तो कहुआ का सबसे ज़्यादा उत्पादक जो देश है वो है ब्राज़ील, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। कहुआ के बारे में आपने प्रश्न तो जान लिया, आप सोच रहे होंगे कहुआ होता क्या है, ठीक है, तो कहुआ जो है वो एक चाय ही होती है, ठीक है, और जो कहुआ है क्या होता है, चाय होती है, जैसे कि चाय पत्ती होती है तो उसका बनता है, ठीक है, चाय बनती है, तो उसी तरह कहुआ भी एक चाय, ठीक है, है, ठीक है, मतलब कि एक, और जैसे पत, चाय पत्ती होती है उसी तरह कहुआ भी है, ठीक है, कहुआ को इसकी भी चाय बनती है, ठीक है। और कहुआ की जो चाय है सर्वाधिक जो है वो अफ़गानिस्तान, ध्यान रखेंगे अफ़गानिस्तान और कश्मीर में और उत्तरी पाकिस्तान में ज़्यादा पी जाती है, ठीक है, कहुआ की चाय, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि अरेबिका और रोबस्टा किसकी किस्में हैं? तो कई सारे किस्म के अलग-अलग जो फसल हैं, जो अलग-अलग बीज हैं आते हैं, तो इसी तरह कह रहा है कि अरेबिका और रोबस्टा जो एक किस्म है, जैसे कि धान की बहुत सारी किस्में आती हैं, गेहूं की आती हैं, तो ये किस चीज़ की किस्में हैं ये आपको बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे, काफ़ी, काफ़ी आप लोग जो पीते नहीं उसी की ये किस्में हैं, ध्यान रखेंगे। अगला है कि भूमध्य सागरीय क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा जो प्रसिद्ध है वो खट्टे फल की खेती के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि खट्टे फल यहाँ पर ज़्यादा होते हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन मसालों के लिए नहीं जाना जाता है? ठीक है, तो मसालों के लिए जो नहीं जाना जाता है, बाकी सभी जाने जाते हैं, वो मालदीव नहीं जाना जाता है, बाकी सभी जाने जाते हैं। सही जवाब सा होगा। अगला कि अल्फ़ा अल्फ़ा क्या है? तो अल्फ़ा अल्फ़ा जो है वो एक प्रकार की घास है, ध्यान रखेंगे, अल्फ़ा अल्फ़ा एक प्रकार की घास है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला कि व्यवसायिक श्रमिक किस रंग के कलर से पहचाने जाते हैं? तो व्यवसायिक जो श्रमिक होते हैं, काम करने वाले होते हैं, वो सफ़ेद कलर के नाम से, मतलब सफ़ेद कलर की वजह से पहचाने जाते हैं। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि वगान रोपण किस श्रेणी में आता है? तो वगान जो रोपण है, जैसे कि पेड़ का रोपण किया जाता है, सब चीज़ की रोपाई नहीं की जाती, इसी तरह वगान रोपण किस श्रेणी में आता है? तो ये उद्यान कृषि में आता है। सही जवाब इसका हो जाएगा द नंबर। अगला है कि निम्न में से किस देश में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है? मतलब कि कौन सा ऐसा देश है जहाँ सबसे ज़्यादा कृषि के लिए मतलब कि मिट्टी उपलब्ध है, मतलब कि ज़मीन है जहाँ पर कृषि की जा सकती है योग्य, तो भारत में, भारत में सबसे ज़्यादा योग्य भूमि है जिस पे खेती की जा सकती है। अगला एक ट्रंक फार्मिंग का क्या मतलब होता है? तो ट्रंक फार्मिंग का जो मतलब होता है वो बागवानी कृषि से है, ठीक है, जो बाइक बाग बना के खेती की जाती है। अगला है कि फैजेंडा का संबंध किससे है? तो ध्यान रखेंगे फैजेंडा का जो संबंध है वो कहुआ की वगान से है। तो कहुआ मैंने आपको बताया चाय की तरह होता है, इसकी भी चाय बनती है, ठीक है। अगला कि व्यापारिक खाद्यान्न कृषि किस चीज़ की विशेषता है? तो व्यापारिक खाद्यान्न कृषि जो विशेषता है वो पंपास के मैदान की है, सही जवाब सा होगा। अगला कि वगाती कृषि व्यापक है किसमें? तो वगाती कृषि जो है वो ठीक है, कैलिफोर्निया में व्यापक है, सही जवाब इसका दा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि न्यूजीलैंड की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था निर्भर है किस चीज़ पे? तो न्यूजीलैंड की जो अर्थव्यवस्था है ध्यान रखेंगे वो निर्भर है टेरो रोसा मिट्टी पर। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, न्यूजीलैंड की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था निर्भर है, ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, तो वो निर्भर है निर्वा, ठीक है, निर्वातोन्मुखी कृषि पर, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि ब्राज़ील में कहुआ का अधिक उत्पादन होने का कारण क्या है? मतलब ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा कहुआ होता है और ये कहुआ सबसे ज़्यादा होता है, इसका क्या कारण है? ठीक है, तो इसका कारण ये है कि टेरो और रोसा मिट्टी होती है, तो टेरो रोसा मिट्टी में इसका उत्पादन अधिक होता है, ठीक है, और ये ब्राज़ील में मिट्टी ज़्यादा है इसलिए इसका उत्पादन अधिक है। अगला प्रश्न है कि उलांग किस्म की चाय का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो उलांग किस्म की जो चाय होती है, ठीक है, इसका जो उत्पादन है वो ताइवान में किया जाता है, नाम तो सुना होगा ताइवान देश, ठीक है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि कृषि का वह प्रकार जिसे बड़े आकार वाले खेतों में यांत्रिक विधियों से किया जाता है वो कौन सी कृषि होती है? तो उसको लोग विस्तृत कृषि के नाम से जाते हैं, यानी कि दीर्घ, ठीक है, यानी कि बहुत बड़ी।
अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन नकदी फसल नहीं है? तो इनमें से जो एक नकदी फसल नहीं वो है चाय, बाकी सभी हैं। अगला है कि खरीफ फसल की अवधि कितनी होती है? तो खरीफ फसल जो होती है वो जून से सितंबर तक की होती है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब आ होगा। अगला है कि निम्न में से कौन भारतीय मूल की फसलें नहीं हैं या फिर फसल नहीं है? तो वो मक्का है, ठीक है। मक्का भारत देश में मुख्य इसका उत्पादन नहीं होता है, होता है लेकिन मुख्यतः इसका नहीं होता है, तो इसलिए मूल की बात हो रही तो मूल मेजर नहीं है, यही मुख्य यही नहीं है, ठीक है। और इस बात को ध्यान रखेंगे, मूल नहीं बाकी सभी हैं। अगला है कि उपजाऊ मिट्टी जो कृषि के योग्य है, ठीक है, में पीएच मान की संभावना कितनी होती है? तो वहाँ पर छः से सात पीएन मान की संभावना होती है, सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि वान थ्यूनेन कहाँ के कृषि भूगोलवेत्ता थे? ठीक है, तो वान थ्यूनेन जो कि प्रमुख विद्वान थे, भूगोलवेत्ता थे, और ये जो थे निवासी थे जर्मनी के। सही जवाब सा नंबर होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि वान थ्यूनेन की विचारधारा एक ऐसे शहर से थी जो अपने चारों ओर एक समान भौतिक दशा, धरातल, जलवायु आदि से घिरा हो, उसे उन्होंने क्या कहा है? तो ध्यान रखेंगे उस चीज़ को इन्होंने कहा है कि, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। उन्होंने इस चीज़ को कहा है एकाकी राज्य। क्या कहा है? एकाकी राज्य कहा है। सही जवाब आ नंबर होगा। अगला कि कृषि भूमि प्रयोग मॉडल एक आर्थिक मॉडल है, यह किसके द्वारा या फिर कौन से विद्वान के द्वारा बताया गया है? तो ये जो बताया गया है वान थ्यूनेन के द्वारा बताया गया है, सही जवाब इसका बा होगा। अगला प्रश्न है कि वान थ्यूनेन के भूमि उपयोग मॉडल के संकेंद्रीय वृत्ताखंडों का सही अनुक्रम क्या है? मतलब step by step, step by step जो है वो है फसल, सब्जी, ठीक है, दुग्ध उत्पादन, जंगल, अन्न उत्पादन। ये स्टेप बाय स्टेप थ्यूनेन के भूमि उपयोग मॉडल के वृत्तखंडों के सही क्रम है। अगला प्रश्न है कि वान थ्यूनेन की कृषि अवस्थिति सिद्धांत की अंतिम पेटी को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है पशुचारण। सही जवाब द होगा। अगला है कि कृषि प्रदेश उन विस्तृत क्षेत्रों को कहते हैं जहां पर क्या होता है? तो कृषि प्रदेश उन विस्तृत क्षेत्र को कहते हैं जहां पर कृषिगत दशाओं में समानता हो। सही जवाब आ होगा। अगला है कि व्हीट, ठीक है, व्हिटलसी ने विश्व को कृषि प्रदेशों में विभाजित किया है किस सन में? तो व्हिटलसी ने विश्व को कृषि प्रदेशों में विभाजित किया है सन 1936 में। सही जवाब दा होगा। अगला है कि व्हिटलफी ने कृषि प्रदेशों के विभाजन में किस तत्व को आधार बनाया है, मुख्य जरिया बनाया है? तो उन्होंने बनाया है कृषि उपज तथा पशुओं के स्थिति को, कृषि के प्रकार को, पूंजी, श्रम और संगठन को। इसलिए सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि व्हिटलफी ने विश्व को कितने कृषि प्रदेशों में विभाजित किया है? तो व्हिटलफी ने विश्व को, ध्यान रखेंगे, तेरह भागों में या फिर तेरह कृषि प्रदेशों में विभाजित किया है। सही जवाब बा होगा।
अगला है कि किस कृषि प्रदेश में पशुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाकर चराया जाता है, यानी कि उनका चारा जो चराया नहीं जाता, घास चरते हैं ना, वही बात है ये, ठीक है। तो चलवासी पशु चरण प्रदेश में उनको जाकर चराया जाता है। बा नंबर सही जवाब होगा, जहाँ पर वो अपना भोजन कर सकें। स्थानांतरण यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान, कृषि प्रदेश में कृषकों को जीवन स्तर क्या होता है? तो स्थानांतरण कृषि प्रदेश में कृषकों यानी किसानों का जो जीवन होता है, ध्यान रखेंगे सही जवाब है, वो होता है निम्न कोटि का होता है। सा नंबर सही जवाब होगा, इन ऑप्शनों में से सही जवाब होगा निम्न कोट, सा नंबर। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया अधिकांशतः व्यापारिक बागायती कृषि की जाती है किस एरिया में? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यूरोप एवं अमेरिका में की जाती है, सही जवाब आ होगा। अगला है कि भूमध्य सागरीय कृषि में मुख्यतः उत्पादन किया जाता है किस चीज़ का? तो भूमध्य, ठीक है, भूमध्य सागरीय कृषि में मुख्यतः रसदार फल का उत्पादन किया जाता है, सही जवाब सा होगा। अगला कि व्यापारिक पशुपालन कृषि प्रदेश में फसलों का उत्पादन किया जाता है किस रूप में किया जाता है? तो वो किया जाता है चारे के रूप में, जो कि जानवर करते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी बगाती फसल है? तो बगाती फसल आज जान लीजिए, अभी तक आप परिचित नहीं होंगे, नाम तो सुना होगा। तो बगाती फसल जो है वो चाय है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सबसे पहले सर्वप्रथम या फिर कह सकते हैं कृषि प्रदेशों का सीमांकन किस विद्वान ने किया था? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है डॉ डॉ ठीक है, डी हीट लसी, ठीक है, डी हीट लसी नाम है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब बा होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कृषि भूमि का उपयोग का वान थ्यूनेन मॉडल दिया गया है किस सन में? तो कृषि भूमि का उपयोग का वान थ्यूनेन जो मॉडल है वो सन 1826 में दिया गया है। बा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि एकाकी राज्य संबंधित है किससे? तो जो एकाकी राज्य है वो वान थ्यूनेन से संबंधित है, सही जवाब द होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से कौन सा खाद्यान्न फसल नहीं है? तो आप लोग जानते ही होंगे चाय, चाय खाई नहीं जाती, पी जाती है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि विश्व में चावल का सर्वाधिक उत्पादन कौन सा देश करता? अभी आपने ऊपर क्वेश्चन देखा था गेहूं का आया था, तो मैंने वहां पर बता दिया था चावल के बारे में, लेकिन फाइनली देखिए चावल के बारे में पूछा गया तो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे कौन सा मैंने बताया था, चाइना ही बताया था, क्योंकि गेहूँ चावल दोनों के मामले में चाइना नंबर एक पे, यानी कि चीन। अगला कि निम्नलिखित में से किस फसल की रोपाई की जाती है? तो ध्यान रखेंगे इनमें से जिस चीज़ की रोपाई की जाती है वो फसल है धान, क्योंकि धान कैसे लगाया जाता है, ठीक है, इंसानों के द्वारा मैनुअली लगाया जाता है। हालांकि आज तो भाई आजकल तो जानते हैं आप लोग सब इलेक्ट्रॉनिक का ज़माना आ गया है, आजकल गेहूं धान सब बुआई हो जाती है आसानी से मशीनों के माध्यम से, लेकिन अभी भी ज़्यादातर क्षेत्रों में रोपाई की जाती है, यानी कि मैनुअल लोगों के द्वारा धान लगाया जाता है खेतों में। अगला कि मिश्रित कृषि किसे कहते हैं? तो मिश्रित जो कृषि है या फिर खेती है, वो कहते हैं फसलों के साथ साथ पशुपालन को कहते हैं मिश्रित कृषि। यानी कि आप फसल भी उगा रहे हैं, खेती भी कर रहे हैं और पशुओं का भी पालन कर रहे हैं, पशुओं को भी खिला रहे हैं और ठीक है उनसे दूध ले रहे हैं, तो ये क्या हो गया, मिश्रित कृषि हो गई। अगला कि मत्स्य उत्पादन व्यवसाय किस वर्ग का है? तो मत्स्य उत्पादन जो है ये प्राथमिक वर्ग का व्यवसाय है, सही जवाब आ होगा। अगला कि आइसो, आइसो, आइसोडा पेन किसने प्रयोग किया? तो आइसोडा पेन जो है प्रयोग किया है, ध्यान रखेंगे वेबर ने, सही जवाब द होगा क्योंकि वेबर बहुत ही प्रमुख विद्वान है और भूगोलवेत्ता भी हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि औद्योगिक अवस्थित सिद्धांत में अवस्थिति, औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत में अवस्थिति त्रिभुज का प्रयोग किया गया है किसके द्वारा? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब होगा वेबर के द्वारा किया गया, आ नंबर सही जवाब। अगला है कि कृषि किस आर्थिक क्रियाकलाप में आता है? तो जो कृषि है ये आता है प्राथमिक क्रियाकलाप में, सही जवाब द नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि आर्थिक भूगोल का सर्वप्रथम उद्भव किस रूप में हुआ? ठीक है, ये प्रश्न पत्र का नाम है आर्थिक भूगोल, तो जान लीजिए सर्वप्रथम उद्भव जो है किस रूप में हुआ था। तो इसका जो उद्भव है वाणिज्य भूगोल के रूप में हुआ था, बाद में आर्थिक यानी इकोनॉमिक्स बन गया। ठीक है, अगला है कि वान थ्योनेन के अनुसार द्वितीय पेटी में किसका उत्पादन किया जाता है? तो किया जाता है वाणिज्य भूगोल के रूप में इसका मतलब कि वान थ्योनेन जो कि प्रमुख विद्वान है, इनके अनुसार द्वितीय पेटी में, द्वितीय पेटी में जिस चीज़ का उत्पादन किया जाता है वो वाणिज्यिक भूगोल के रूप में किया जाता है, सही जवाब आ होगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन थे, करीब करीब साठ क्वेश्चन थे और ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे और इसी प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। ध्यान रखना है, आप परीक्षा देने तो जाएंगे, सभी प्रश्नों को पहले पढ़ लेंगे, जिसका उत्तर मालूम होगा उसका टिक कर लेंगे, जिसका नहीं मालूम होगा उसमें लास्ट वाला ऑप्शन दा होगा या फिर डी होगा, वही फिलेक्ट करेंगे और सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आएंगे। किसी भी प्रकार की कोई माइनस मार्किंग नहीं है, कोई क्वेश्चन छोड़ कर मत आइएगा, आए तो ठीक, ना आए तो ठीक है। ठीक है, इस बात को नोट कर लीजिए। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको और भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।